और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जावा की SCRAMBLER के बारे में, जो आपको कुछ ही महीनों में इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाली है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, C B three fifty R S, Meteor three fifty और स्वाट पिलियन टू फिफ्टी, ये सब एक SCRAMBLER बाइक है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग SCRAMBLER बाइक की तरफ फॉरवर्ड हो रहे हैं, क्योंकि आप में से भी बहुत सारे लोग होंगे जिनको ट्रैवलिंग और ऑफ रोडिंग करना पसंद है और ये बाइक उन्हीं पर्पज़ के लिए बनाई जाती है। और दोस्तों, यहाँ पर जावा ने भी प्लान कर लिया है कि वो अपने सेगमेंट में भी एक SCRAMBLER बाइक को इंडियन मार्केट में उतारेंगे। दोस्तों, इसका जो डिज़ाइन लैंग्वेज रहेगा वो सेम jawa 42 से इंस्पायर्ड रहेगा, बस आपको कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। आइए हम बात करते हैं कि आपको क्या-क्या चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, पहले हम बात करते हैं स्पोक व्हील्स की। अभी की जो जावा आती है उसमें आपको एलॉय व्हील देखने को मिलते हैं, लेकिन जो JAWA SCRAMBLER आएगी उसमें आपको स्पोक व्हील देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि जो स्पोक व्हील्स होते हैं वो ऑफ रोडिंग पर्पस के लिए ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। दोस्तों, सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और उसमें आपको रबर का स्प्रिंग देखने को मिलता है जो सस्पेंशन को प्रोटेक्ट करता है। वहीं पीछे आपको ट्विन स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलेगा। और दोस्तों, अगर एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पर जो आपको स्पॉटेड इमेजेस दिख रही है उसमें एग्जॉस्ट एकदम बुरा सा दिख रहा है, मतलब उसको थोड़ा काटा गया है, तो ऐसा एग्जॉस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो स्टॉक एग्जॉस्ट आएगा कैटलाइटिक कन्वर्टर के साथ वो आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, बात करें पीछे के टायर की तो इसमें आपको 140 सेक्शन का टायर मिल सकता है और इसमें आपको मड फ्लैप भी देखने को मिल जाता है और ऊपर का जो मड फ्लैप है वो भी आपको अच्छा खासा स्पेस में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल जो कीचड़ है वो भी पीछे वाले की तरफ उड़कर नहीं आएगी। दोस्तों, सीट कंफर्ट और राइडिंग पोस्चर की बात करें तो यहाँ पर आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट मिलने वाली है, लेकिन इसकी जो सीट है वो थोड़ी छोटी है, तो मेरे हिसाब से ये सीट सिर्फ राइडर के लिए बढ़िया है और थोड़ी जो स्पेस रहेगी वो आपके लगेज कैरी के लिए रहने वाली है। दोस्तों, बात करें सेफ्टी की तो इसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा और डुअल डिस्क के साथ आपको ये बाइक अवेलेबल होने वाली है। दोस्तों, इंस्ट्रूमेंट कंसोल अभी इसका शो नहीं हो रहा है, हो सकता है आपको एनालॉग देखने को मिले या फिर हो सकता है कि आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल सकता है। राइडिंग पोस्चर की बात करें तो SCRAMBLER बाइक का जो राइडिंग पोस्चर रहता है वो अपराइट होता है, तो आपको शोल्डर पेन या पाम पेन जैसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, क्योंकि ये मेनली लॉन्ग टूर के लिए बनाई जाती है, इसलिए इसमें आपको कंफर्ट काफ़ी बढ़िया देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, बात करें इसके इंडिकेटर्स और हेडलैम्प्स की तो सामने आपको मुझे लगता है कि आपको हेलोजन हेडलैम्प भी देखने को मिलने वाला है। एलईडी हेडलैम्प आपको शायद ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जो हेलोजन हेडलैम्प की विजिबिलिटी होती है वो मेरे हिसाब से एलईडी के मुकाबले काफ़ी बेटर और शार्प होती है। दोस्तों, बात करें इंडिकेटर्स की तो इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलेंगे। हालांकि स्पॉटेड इमेजेस में साफ-साफ नहीं दिख रहा है कि आपको एलईडी मिलेंगे या आपको बल्ब देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको सर्कुलर में मिलता है तो मुझे लगता है कि आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, बात करें इसके इंजन की तो इंजन में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाला है। आपको 293 सीसी का इंजन देखने को मिलेगा जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करेगा 27 bhp की और मैक्स टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 27 न्यूटन मीटर का। तो दोस्तों यही कुछ फीचर्स के साथ आपको जावा की स्क्रैम्बलर बाइक देखने को मिलने वाली है। हालांकि अगर बात करें इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा वो रहेगा around one lakh eighty three thousand ex showroom Delhi. ये इसका एक्सपेक्टेड प्राइस है, थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है या फिर ये कम भी हो सकता है। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब लॉन्च होने वाली है तो आपको मई या जून के मंथ में ये बाइक कंफर्म इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। और आपको यहां पर मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम शो हो रहा होगा, तो जाओ मुझे वहां जाके फॉलो करो और अगर आपको वहां कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.